विडियो को हम स्टार्ट करते हैं और सॉलर सिस्ٹम के साथ हमारा और्थ भी है ठीक है स्टार्ट भी है बहुत सारे चीज़ ना तो ओस ब मिलाकर हमारे यूनिवर्स बनतै है तो फस्ट देखे हमारे टॉपिक क्या दिया हुआ था संज फैमली ठीक है मतलब कि सं का फैमली कौन-कौन से है हमारे घर में भी family होते हैं तो family होते है ना मेरे मम्मी, पापा, भाई, बहन यह सब हमारा घर का family है तो उसी तरह से sun का भी family है तो आप sun का family के बारे में हम लोग जानेंगे ठीक है When you wake up every morning जब आप लोग हर सुबह में उठते हो तो do you see sun in the sky क्या आप sun देखते हो इसकाई में तो obvious आप देखते होंगे sun sun भी एक तरह के star है जो हमारे outer space में present है कहने का मतलब की हमारा अर्थ से पाहर है ठीक है हमारा अर्थ पे नहीं है अर्थ से थोड़ा थोड़ा दूर नहीं बहुत दूर है हमारा अर्थ से ठीक है यह हमको क्या देता है हीट देता है गर्मी उससे लगता है और लाइट देता है ठीक है न बाबू लाइट देता है और हीट देता है the sun has a family of eight huge body that moves around it is in a fixed path देखो sun के पास family है ठीक है eight huge bodies है eight huge body कहने का मतलब की बड़ा सा body है इनका eight huge body जैसे की देखा रहा होगा न आपको यह सब ऐसे दिखने में छोटा छोटा है लेकिन यहां तो ड्रॉइं किया है न इसलिए आपको छोटा दिखाई दे रहा है बट बहुत बड़ा होते है तो यह sun का family है इतना सारा sun का यह family है अब कैसे यहां पर दिखाई दे यह sun है sun के बगल में मरकरी है मरकरी भी एक तरह का मरकरी हमारा planet है उसके बाद venus है उसके बाद earth है उसके बाद mass है उसके बाद Jupiter है Saturn, Uranus, Neptune ठीक है न तो हमारा जो earth है यह earth हमारा third planet है तब earth यह sun से count करोगे तो तीसरा number पे हमारा sun आता है हमारा earth sorry sun ने हमारा earth आता है जिस पे हम लोग रहते हैं और भी यह सब भी कैसे हम लोग earth पे रह रह रहे हैं तो यह सब भी same ही उसी चैसा चीज है जैसे earth कैसे है यह भी earth भी हमारा एक planet है तो यह सब भी हमारा planet है तो इसमें confusion नहीं होना है कि ये सब आखिर क्या है, अलग ढंका दिख रहा है, ऐसा कुछ नहीं बाबू, यहाँ पे जैसे अर्थ कैसे है, उसी तरह से इन लोग भी है, लेकिन सब का अलग-अलग features है, कहने का मतलब कि अर्थ के अलावा कहीं पे आपको पानी नहीं मिलेगा, ठीक है ना, तो अर्थ एक ऐसा चीज है, अर्थ पे जहाँ पे हम लोग रह रहे हैं, यह ऐसा planet है, जहाँ पे हमको पानी, हवा, पानी, सारा कुछ है बलेगल होता है, oxygen वेगरा, जिससे हम लोग जिन्दा रहते हैं, ठीक है ना, the fixed path, और यह जो है ना, सब fixed path पे है, fixed path कहने का मतलब कि sun से जितना दूर है, हमेसे इतना ही दूर रहेगा, यह भी उतना ही दूर है, यह जूपीटर कभी यहाँ आ जाएगा, तो अर्थ कभी यहाँ चला जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, अपने fixed path पे है, यहीं से यह इसके चारों और चकर लगाते रहता है, sun के यह lining दिखा रहा है ना बाबू, यह lining इसका मतलब कि यही path पे घूमता है, ऐसा नहीं कि यहाँ से यह Jupiter है, यहाँ से घूमकर यहाँ गया तो कुछ देर में इसके पास चला जाएगा, फिर दूर आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है, यह जहाँ ऐसा घूम रहा है, तो अपने ही पोजीशन पे घूमेगा, इधर उधर नहीं जाएगा, गौटिर अपने पोजीशन पे ही घूमता है, यह बात याद रखोगे, कन्फ्यूज नहीं करना है, ठीक है, यह जहाँ सेप में कैसा होते है, राउंड होते हैं, हमारा अर्थ भी राउंड है, अभी हम ज़स्ट पत स्टार्ट करोगे, तो इसको आप बनाओगे, ठीक है, देखिए, यहाँ पे, लुक अट पिक्चर सोलर सिटम, राइट दाउन दा ओर इन विच दप्लानेट समूफ अराउंड अब यहाँ पे पिक्चर को देखना हो, पिक्चर को देखकर आपको यहाँ पे ओर वाइस लि यहाँ पे वाटर है, ठीक है, अब यह ब्लू दिखता है, आउटरी स्पेस से, कहने का मतलब कि जो लोग चांद पे जाते हैं, और वहाँ से अर्थ को देखते हैं, अभी हम कैसे चांद को देखते हैं, गोला छोटा सा दिखाई देता है, लेकिन आप चांद के पास है, अर्थ कैसे बड़ा, उसी तरह से चांद भी है, तो जो लोग चांद पे जाकर अर्थ को देखते हैं, तो वहाँ से कैसा अर्थ दिखाई देता है, हमको चांद वाइट कलर का दिखाई देता है, तो अर्थ से जाओगे तो चांद कैसा अर्थ, चांद पे जाओगे तो अर्थ कैसा दिखाई देगा बबू आपको ब्लू कलर का दिखाई देता है ऐसा क्यों दिखाई देता है ब्लू क्योंकि यहां पे सबसे ज्यादा 70% वाटर है अर्थ पे ठीक है अब वाटर कैसे कहने का मतलब क्या कि जो लैंड है जिस पे हम लोग रहते हैं हम लोग तो पान क्या है कि blue दिखाई देता है अब यहां देखिए the moon अब हम लोग moon के बारे में पढ़ेंगे ठीक है ना अब हम लोग किस चीछ के बारे में पढ़ेंगे moon के बारे में पढ़ेंगे you must have seen the moon in the sky आप लोग तो moon तो देखें होगे sky में the moon likes a huge ball signing in the sky आप वाल दिखाई देता है आपकोAh signing type मुद्पि चमक की लाह चमकते रहता है इस अर्थ के चार और घूमता र Maurice किस प्रत्वार ओर गूमेंगा और संब के चार और घूमेंगा लेकिन चांद जो चांद अर्थ के चार और घूमेगा फिर से अगर नहीं समझ भाएगो तो वीडियो को पीछे किजिएगा फिर से देखेगा अब देखें यहां पर हो देखो दो मून रात में चुछ चमकता है मून के पास अपना लाइट नहीं होता है जां कि उसक देखें लाइट है नहीं नहीं है तो उसी तरह से चांद के पास भी लाइट नहीं होता यह हमको पता चलना कि चांद का लाइट तो ऐसे कैसे दिखता है वाइट कलर का पूरा वाइट कैसे दिखता है तो यह रीजन है कि जैसे कि रात में तो सं तो छिप जाता है ठीक है ना और्थ उसको दूर से देखोगे, तो चमक चमक ना स्टार्ट हो जाएगा, पूरा चमक चमक टाइप दिखेगा आपको, तो उसी तरह से जो चांद है, उसका जो बोडी है, वो चमकीला है, जिसके कारण राइट जो पड़ता है, तो रिफ्लेक्ट करके हमारे अर्थ तक देता है, अ अच्छे से ध्यान से देखते हैं, इसलिए वहाँ पर मून हमेशा हर एक रात में चेंज होता है, तो कुछ दिन बाद ऐसे आपको दिखाई देगा, फिर कुछ दिन बाद और आधा दिखाई देगा, कुछ दिन बाद और आधा, तो अगर उसका अपना लाइट रहता है, तो क्या ऐसे आधा कटते जाता है, आधा तूट जाता है, चांद ऐसा नहीं होता है, आधा ऐसे दिखाई देता है, इतना पतला तो क्या चांद इतना से गाइब हो गया, फिर जूड जाएगा, ऐसा होता है क्या नहीं, इसलिए न, क्यूंकि जितना लाइट पड़ेगा न हम लोग जब रात में देखते हैं स्काई में तो हम लोग छोड़ा छोड़ा डॉट टाइप दिखाई देता है जो कि हमारे स्टार्स है इसी को स्टार्स बोलते हैं स्टार्स बड़ा होता है साइज में बहुत बड़ा होता है साइज में ठीक है ना लेकिन वह हमको छोटा दि देख पाते हो, क्यों? क्योंकि sun का light से वो छिप जाता है क्योंकि sun से भी बहुत ज़्यादा दूर है इसके चलते हो, उसको छिपा देता है Have you ever noticed the stars forming a pattern? क्या आपने कभी notice किया है कि star जो है pattern बनाता है pattern कहने के मतलब कि आप कभी घर गये होंगे तब घर पे रात में देखते होंगे गर्मी के दीनों में तो उपर में देखोगी क्या रही यहाँ देखो ने, यहाँ star है यहाँ बगल में है, तो आप लोग बनाते हो कि इसका यह बन गया, तो इसका यह बन जा रहा है इसका teddy bear बन जा रहा है ऐसा बनाते हो ना star का जो एक साथ sequence में मिल जाता है आपको star जैसे कि देखो हम बना कर दिखा रहें आपको यहाँ पर इस तरह से हम लोग बनाते हैं ना कभी-कभी आपको इस तरह से देखने को मिलेगा जो कि हम लोग ऐसे जोड़ते हैं कि आसा यह चीज बन गया यह यह बन करेंगे ठीक है यह बहुत सारे ऐसे कॉंसलेशन को अबजर्ब किया गया है जो कि आपको वहां पर इसकाई में रहते हैं उस चीज को बनाया गया है जैसे कि एक great beer और नाम भी दे दिया गया है उसका एक great beer है ओरियन है यह सब एक्जामपल है कॉंसलेशन का जैसे कि इसको ऐसा देखा गया तो कुछ लोग ऐसा बना दिये इस तरह से स्टार को एक साथ जोड़ दिये और बना जोड़ने को मतलब कि वहां जा करने जोड़ने अपना मन में अपने कैसे imagine करते हो कि ऐसा बन सकता है इसका तो इसको देखो यह हमारा great beer है और यह हमारा क्या है ओरियोन इसको बोलते हैं इस तरह का आपको दिखाई देगा बना जाए और भी बहुत सारे चीज़ बन जाते हैं यह आपका great beer consolation consolation मतलब group of star एक साथ जो star होते हैं उसी को consolation बोलते हैं समूह में अब बहुत ज़्यादा आप कभी कभी देखो कि एक साथ हो गया है कहीं कोई दूर है तो ओ समने जो एक साथ रहे ना उसी को consolation बोलेंगा अगर चाहते हैं कि और भी चैप्टर का विडियो बना कर डालें तो अब कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ठीक है बाई टेक केर